Hello friends, Jyoti recipe channel में आप सभी का स्वागत है। आज हम बनाएंगे बिल्कुल सिंपल तरीके से पनीर की सब्ज़ी, जिसे हम सिर्फ मिनटों में तैयार करेंगे, जिसे बनाना भी बहुत ही इजी है, खाने में भी इतनी टेस्टी है। आप इसे हमेशा इसी तरह बनाना पसंद करेंगे फ्रेंड। तो फ्रेंड, वीडियो अगर अच्छी लगी वीडियो को लाइक एंड सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। तो चलिए फ्रेंड, शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम मसाले ले लेते हैं। तो खड़े मसाले में हमने क्या-क्या डाला है जिससे पनीर की सब्ज़ी काफ़ी टेस्टी लगेगी। तो देखिए, मैंने चार से पाँच लवंग ले लिया है, दो सूखी मिर्च, दालचीनी और पत्थर फूल ले लिया है, काली मिर्च आठ से दस। इसे हमें ग्राइंड कर लेना है, इससे काफ़ी अच्छा टेस्ट आता है फ्रेंड। तो आप इन मसालों का आप ज़रूर उपयोग कीजिएगा। तो देखिए, अब हम इसमें धनिया डाल देते हैं। तो सूखा धनिया मैंने लिया है लगभग एक चम्मच। साथ ही हम लहसुन डाल देते हैं। तो लहसुन से बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है, तो आप ज़रूर डालिए। एक इंच अदरक डाल दिया है मैंने। अब डाल देते हैं इसमें दो मीडियम साइज़ के मैंने टोमेटो को कट कर लिया है। इसे हम मिक्सी में ग्राइंड कर लेंगे। तो इन मसालों के साथ हम इसे मिक्सी में ग्राइंड कर लेते हैं। तो ऑनियन को मैंने पीस के नहीं लिया है फ्रेंड, आप पहले इसी को ग्राइंड कर लीजिएगा। तो देखिए, थोड़ा सा पानी डालने के बाद अब इसे हम मिक्सी में ग्राइंड कर लेंगे। अच्छे से ग्राइंड हो गया है। अब इसे मैं साइड रख देती हूँ। अब मैंने एक कढ़ाई रख लिया है। कढ़ाई में हम चार से पाँच बड़े चम्मच ऑयल डालेंगे। तो इसमें पनीर की सब्ज़ी बना रहे हैं फ्रेंड, थोड़ा सा ऑयल लगता है, इससे काफ़ी टेस्टी बनेगा। तो देखिए, तेल जब हमारा गर्म हो जाए तो यहाँ पे मैंने मस्टर्ड ऑयल लिया है। अगर आप चाहें तो रिफाइंड ऑयल भी ले सकते हैं। तो देखिए, तेल हमारा गर्म हो गया है। अब इसमें मैंने आधा चम्मच जीरा डाल दिया है। साथ ही दो तेज़पत्ता डाल देंगे, इससे फ्लेवर काफ़ी टेस्टी आएगा। दो हरी मिर्च। अब डालने के बाद इसे हम पाँच सेकेंड के लिए थोड़ा सा रोस्ट कर लेंगे। तो ज़्यादा हमें नहीं इसे भुनना है। अब इसमें हम चार मीडियम साइज मैंने ऑनियन चॉप करके रखा है, उसे भी डाल देते हैं। तो इसे डालने के बाद फ्रेंड, इसे हम गोल्डन ब्राउन होने तक अच्छे से कुक करेंगे। तो बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है पनीर की सब्ज़ी में। तो आप ऑनियन को अच्छे से गोल्डन ब्राउन होने तक भून लीजिएगा। तो देखिए, अच्छे से गोल्डन ब्राउन हो गए हैं। अब इसमें हम मसाले ऐड कर देते हैं। तो जो मैंने मिक्सी में ग्राइंड कर दिया था उसी को मैंने डाल दिया है। तो डालने के बाद अच्छे से हम इसे भूनेंगे। तो देखिए, लगातार भूनते रहेंगे फिर, ताकि अच्छे से ये कुक हो जाए। तो मैंने इसे ढककर एक मिनट के लिए रख दिया है। तब तक के लिए यहाँ मैं मसाले बना लेती हूँ फ्रेंड। तो मसाले में देखिए, मैंने सौ ग्राम दही लिया है। साथ ही हम डाल देते हैं आधा चम्मच हल्दी पाउडर और एक चम्मच सूखा धनिया पाउडर डाल दिया है मैंने। अब हमें डाल लेना है आधा चम्मच गरम मसाला।
अब यहाँ पे थोड़ा सा कलर लाने के लिए मैंने यहाँ पे दो चम्मच काश्मीरी मिर्च पाउडर का यूज़ किया है। यहाँ पर मैंने थोड़ा सब्जी मसाला ले लिया था आधा चम्मच और एक चम्मच कसूरी मेथी डाल लेना है। अच्छे से हम इस मसालों को मिक्स कर लेंगे तो बहुत ही बढ़िया पेस्ट बन जाएगा और बहुत ही टेस्टी लगते हैं। तो आप इस तरह ज़रूर ट्राई कीजिएगा फ्रेंड, बहुत ही सिंपल तरीके से मैंने बताया है, काफ़ी आसानी से आप इसे बनाकर इंजॉय कर सकते हैं। तो आप देखिए एक मिनट हो चुके हैं, अब इसे मैं वापस चेक कर लेती हूँ, अच्छे से मिक्स कर लूँगी। तो देखिए हमारे तेल अच्छे से ऊपर होने लगे हैं, मसाला हमारा अच्छे से पक चुका है। अब इसमें हम जो दही का पेस्ट बनाया है तो पहले गैस का फ्लेम मैंने ऑफ़ कर दिया है फ्रेंड, उसके बाद डाला है ताकि हमारे दही फटे ना। मसालों में अगर दही फट जाएँगे फ्रेंड तो इसका टेस्ट बेकार हो जाते हैं। तो आप पहले गैस का फ्लेम ऑफ करने के बाद अच्छे से मिक्स कर लीजिए, उसके बाद गैस का फ्लेम वापस ऑन कर दीजिएगा। इससे आपके मस दही फटने के चांस काफ़ी कम रहेंगे। तो देखिए अच्छे से ये पक चुके हैं, इसे मैं ढक कर रख दूँगी। एक मिनट बाद वापस चेक करूँगी तो देखिए काफ़ी अच्छे से तेल को छोड़ने लगा है, मतलब मसाले हमारे अच्छे से कुक हो गए हैं। काफ़ी अच्छा फ्लेवर आ रहा था फ्रेंड और खुशबू काफ़ी लाजवाब है। तो आप इस तरह एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा फ्रेंड। तो वीडियो आपको फ्रेंड्स अगर अच्छी लग रही हो तो वीडियो को लाइक एंड शेयर ज़रूर कीजिएगा। बहुत ही टेस्टी हमारी सब्जी तैयार होगी। अब इसमें आप पानी ऐड कर लीजिए। तो ग्रेवी के हिसाब से आपको जितना अकॉर्डिंग पानी चाहिए तो आप उस हिसाब से पानी डालिएगा। तो यहाँ पर मैंने एक गिलास भरकर मतलब ढाई सौ एम एल पानी डाला है। थोड़ा सा पानी मैंने कटोरी में डाल दिया है ताकि हमारे मसाले जो कटोरी में या मिक्सर के बाउल में लगे हैं वो अच्छे से हम इसे निकाल कर डाल सकें। अब अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। मिक्स करने के बाद अब इसमें हम डालेंगे नमक। तो स्वाद अनुसार नमक डाल देंगे फ्रेंड्स। तो देखिए मैंने नमक डाल दिया है, तो आप अपने स्वाद अनुसार डाल सकते हैं। तो दो चम्मच मैंने यहाँ पे नमक ले लिया है छोटे चम्मच का। अच्छे से वापस मिक्स कर लेना है। अब इसे मैं ढक कर 10 मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पे कुक करूँगी। तो हमारे मसाले जब तक अच्छे से पक जाएं तब तक यहाँ पे मैंने पनीर को काट लेती हूँ। तो पनीर देखिए मैंने यहाँ पे 250 ग्राम पनीर लिया है। तो पनीर को हमें कट कर लेना है। तो पनीर फ्रेंड आप बड़े साइज़ या छोटे साइज़ में अपने तरीके से आप काट सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने मीडियम साइज़ का काटा है, तो ज़्यादा बड़े-बड़े साइज़ का नहीं काटा है। तो देखिए इस तरह आप काट लीजिए। इसी तरह मैं सबको काट लेती हूँ फ्रेंड्स। तो देख सकते हैं कितने इजी तरीके से मैं स्क्वायर शेप में काट ली हूँ। अच्छे से मैंने काट लिया है। तो 10 मिनट फ्रेंड्स हमारे जब हो जाएं तो इसमें हम पनीर को ऐड कर देंगे। तो देखिए 10 मिनट हो चुके हैं, मसाले हमारे काफ़ी अच्छे से कुक हो गए हैं। इसे मैं वापस चला लेती हूँ।
अब फ्रेंड, अब इसमें हम पनीर को ऐड कर देंगे। हमारे मसाले काफ़ी अच्छे से कुक हो गए हैं। पनीर को मैंने डाल दिया है इसमें। तो फ्रेंड, अगर आपको पनीर फ्राई करके डालना हो तो फ्राई करके डालिए या फिर इस तरह ही डालिए, दोनों तरफ से काफ़ी टेस्टी लगते हैं। अच्छे से हमें मिक्स कर लेना है। अब इसे हम वापस ढक देंगे लगभग दो मिनट के लिए। तो मैंने लो फ्लेम पे इसे ढक कर रख दिया है। तो दो मिनट हो चुके हैं। तो देखिए, अब मैं इसे वापस चेक कर लेती हूँ, अच्छे से मिक्स कर लेती हूँ। तो लीजिए, हमारी पनीर की सब्ज़ी तैयार है। बहुत ही टेस्टी हमारी पनीर की सब्ज़ी बनी है फ्रेंड्स। यकीन मानिए, आपको कोई भी झंझट नहीं, आप आसानी से इस तरह से बना सकते हैं और काफ़ी टेस्टी आपकी पनीर की सब्ज़ी बनकर रेडी होगी। तो फ्रेंड, देख सकते हैं कितनी ईज़िली मैंने तरीके से बताया है। आप इस तरह एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा फ्रेंड। तो आपको पनीर की सब्ज़ी कैसी लगी है फ्रेंड, आप कमेंट में ज़रूर बताइएगा। अब इसके ऊपर मैंने थोड़ा सा हरा धनिया डाल दिया है। अच्छे से वापस मिक्स कर लेना है। तो गैस का फ्लेम मैंने ऑफ़ कर दिया है फ्रेंड। तो देखिए हमारी पनीर की सब्ज़ी कितनी टेस्टी बनी है। इसे हम निकाल लेते हैं प्लेट में। कितनी टेस्टी हमारे पनीर की सब्ज़ी बनकर रेडी हुई फ्रेंड। कोई भी रेस्टोरेंट स्टाइल से कम नहीं है, ना तो ढाबा, आप बाहर खाना भूल जाएंगे जब तक आप घर पे इस तरह नहीं बनाएंगे तो यकीन नहीं होगा। काफ़ी टेस्टी बनी थी। आप इस तरह ज़रूर ट्राई कीजिएगा फ्रेंड। वीडियो आपको अगर अच्छी लग रही हो फ्रेंड तो वीडियो को लाइक एंड सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। इसे मैं सर्व कर लेती हूँ। तो मैंने यहाँ पे भटूरा बनाया था, तो इसके साथ मैंने पनीर की सब्ज़ी ऐड कर दिया है। तो लीजिए, देखिए कितनी टेस्टी हमारे पनीर के और भटूरे की सब्जी साथ खाएंगे। एंजॉय कीजिए। आप पूरी पराठा चावल के साथ किसी साथ भी यूज कर सकते हैं। तो देख सकते हैं कितनी ग्रेवी हमारी कितनी टेस्टी बन के सब्ज़ी तैयार है। इस तरह बनाइए, एंजॉय कीजिए। वीडियो कैसा लगा कमेंट में जरूर बताइएगा। Bye bye.